This is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss chapter number second and second part. ये बेटा हमारा चैप्टर सेकंड चला हुआ है और ये पार्ट नंबर टू है, ठीक है ना। पिछली जो क्लास थी उसके अंदर आपने देखा कि हमने किसके बारे में डिस्कस किया था, वो क्या था बेटा, सोवियत संघ के बारे में। <coughs> जो सोवियत संघ है उसके बारे में डिस्कस है वो कर चुके थे और एक ध्रुवीय विश्व के बारे में डिस्कस है वो करने वाले हैं। इसमें मैंने यहाँ तक बता भी दिया था कि जो सोवियत संघ का जो विघटन है उसके बाद पूरा जो विश्व में एक मात्र महाशक्ति है वो कौन बचा, अमेरिका बचा था बेटा। और अमेरिका को कोई भी देश है वो अब टक्कर देने वाला नहीं था, क्योंकि अमेरिका सब में शक्तिशाली है वो बन गया था और अपना जो वर्चस्व है वो स्थापित कर दिया था। और किन किन क्षेत्रों में देखने को मिला ये हम बताने वाले थे कल की वीडियो में, पर जो पार्ट नंबर जो सेकंड है उसके अंदर डिस्कस है वो करेंगे। जो अमेरिका है वो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से और सांस्कृतिक, सैन्य, अंतरिक्ष और प्रौद्योगिक और व्यापार, इनमें क्या हुआ, इनमें अमेरिका ने वर्चस्व है वो प्राप्त कर लिया। मतलब इनमें सबसे शक्तिशाली, इन क्षेत्रों में सबसे शक्तिशाली कौन बन गया, यूएसए बन गया, मतलब अमेरिका है वो बन गया बेटा। अमेरिका है इन क्षेत्रों में सबसे शक्तिशाली है वो बन गया बेटा। तो ये बातें थी जो आपको बतानी थी कुछ एक। तो आपसे ये पूछेगा कि विश्व है वो एक ध्रुवीय है वो कब बना और एक ध्रुवीय विश्व में अमेरिका कैसे शक्तिशाली बना, इन चीज़ों के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए अब बात करते हैं अफगानिस्तान के बारे में। अफगानिस्तान की यदि मैं बात करूं तो अफगानिस्तान दो शब्दों से बना है, अफगान प्लस में स्थान। अफगानिस्तान है ये एशिया का एक देश है, ठीक है ना, एशिया का एक देश है। अफगानिस्तान के बारे में भी क्यों पढ़ रहे हैं वो भी सारी चीज़ें हैं वो आपको आगे पता चलेंगे। और ये ऐसे इसका जनसंख्या का वितरण वितरण बता रखा है कि इसमें इस समुदाय के जो लोग हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। ये क्या है, समुदाय है, समूह है, ठीक है ना। ये क्या है, एक टाइप से समूह है जो यहाँ पे जो लोग हैं वो रहते हैं। और इसकी भौगोलिक स्थिति की यदि मैं बात करता हूँ तो ये उपजाऊ नहीं है, ये एक टाइप से पहाड़ी क्षेत्र है। यहाँ पे जो पहाड़ जो मिलता है वो हिंदकुश पहाड़ी इलाका है और रेगिस्तानी इलाका है। तो ये कुछ एक आपको सिंपल सी बातें बता रखी हैं। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ बेटा अफगानिस्तान क्षेत्र के। अफगानिस्तान जो क्षेत्र है उसके अंतर्गत आपको क्या देखने को मिलते हैं, माउंटेन देखने को मिलते हैं, पहाड़ देखने को मिलते हैं और डेजर्ट देखने को मिलता है।
ये चीज़ें हैं वो देखने को मिलती है। और साथ के साथ में यहाँ पे और क्या होता है, यहाँ की जो लैंड है वो कैसी है, फर्टाइल नहीं है, मतलब एक टाइप से बंजर भूमि है। और यहाँ पे जो पहाड़ जो मिलता है वो हिंदकुश का पहाड़ देखने को मिलता है। ये अफगानिस्तान का सबसे बड़ा पहाड़ है और रेजी मतलब मरुस्थलीय क्षेत्र भी है। चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं, इसी में क्या बता रखा बेटा। चारों ओर भूमि से घिरा हुआ देश है, मतलब चारों ओर क्या है, लैंड है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच रेखा को डूरंड रेखा कहा जाता है। ये डूरंड रेखा क्या होता है बेटा, ये बॉर्डर लाइन है, तो ये आपको याद रखनी है। वो पूछेगा डूरंड रेखा क्या है, तो वो आपको याद रखनी है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो बॉर्डर लाइन है उसी को कहा जाता है, ठीक है ना। देखिए एक ऐसी ये लाइन है वो खींची गई है, तो इस साइड तो है, ये है पाकिस्तान और ये है अफगानिस्तान, तो ये जो लाइन है इसी को कहा गया है डूरंड लाइन। अब अफगानिस्तान में क्या बदलाव हैं वो आपको देखने को मिले, उन बदलाव के बारे में डिस्कस है वो करते हैं आप लोगों के साथ। अफगानिस्तान में क्या-क्या जो बड़े बदलाव हैं वो आपको देखने को मिले, क्या बदलाव हैं वो देखने को मिले, उन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस है वो करेंगे बेटा। 1960 के दशक में, 1960 के दशक में क्या हुआ, यहाँ पे एक टाइप से राजवंश है वो राज कर रहे थे। राजा जाहिर शाह ने अफगानिस्तान में कुछ सुधार किए। उन्होंने क्या है कि 1960 के दशक में जो राजा थे उसने जाहिर शाह ने कुछ अफगानिस्तान के अंदर बदलाव हैं करने की कोशिश है वो किया, किया कुछ सुधार किए। जैसे महिलाओं की शिक्षा पर उसने ध्यान दिया कि महिलाओं की जो शिक्षा उस पर ध्यान दिया, चुनाव प्रक्रिया पर ध्यान दिया, ठीक है ना, चुनाव कराने के लिए जनता को राजनीतिक अधिकार हैं वो प्रोवाइड किए गए। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो इन्होंने प्रोवाइड की। पर 1973 के अंदर जाहिर शाह के परिवार ने दाऊद खान ने इसकी तख्ता पलट करके सत्ता हथिया ली। जो दाऊद खान था इसने क्या किया बेटा, इसकी जो सत्ता है वो अपना ली। किसकी, जाहिर शाह की। सेना ने क्या किया यहाँ पे जाहिर शाह के खिलाफ तख्ता पलट वो कर दिया। किसने, दाऊद खान ने, और इसकी जो सत्ता थी उसको अपने हाथों में ले लिया। तो अब 1973 में जी कौन रूल कर रहा है, दाऊद खान। 1978 में इसका भी तख्ता पलट हो गया कि मतलब इसकी भी जो सत्ता वो चली गई और वहाँ की जो कम्युनिस्ट पार्टी ने शासन को संभालना स्टार्ट कर दिया। अब क्या हुआ देखिए, यहाँ से दो स्टोरी निकल के आई और यहाँ पे दो चीज़ें हैं वो आई हैं बेटा। एक चीज़ तो क्या आई है, एक चीज़ आई है कि अफ़गानिस्तान का जो क्षेत्र है वो कैसा है, वो जो क्षेत्र है वो माउंटेन पर्वतीय क्षेत्र है और मरुस्थलीय क्षेत्र है। और इसके अंतर्गत बताया कि जो राजा है वो रूल कर रहा है, ठीक है ना, जो राजा है वो रूल है वो कर रहा है। और ये जो राजा है, ठीक है ना, इसने कुछ सुधार हैं वो किए जाहिर शाह ने, और इसकी जो सत्ता है वो हथिया ली गई 1973 में। और 1978 में जो दाऊद खान था उसकी भी जो सत्ता है उसको हथियाला गया, मतलब उसको भी जो कम्युनिस्ट जो पार्टी है उसने अपने पास है वो ले लिया। तो यहाँ पे आपको समझ आ गया होगा कि अब जो रूल जो कर रही है वो कर रही है कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है ना। एक पार्टी बनाई गई PDPA, People's Democratic Party of Afghanistan. ये फुल फॉर्म के रूप में आपसे पूछ सकता है कि ये होता क्या है, तो आपको याद रखना है People's Democratic Party of Afghanistan, इस नाम से इसको जाना जाता है। ये आपसे पूछ भी सकता है बेटा, इसकी डेफिनेशन है उसको याद रख लीजिए। यहाँ की कम्युनिस्ट पार्टी ने यहाँ की ज़मीनों को लेकर कुछ सुधार करने का प्रयास किया। देखिए पहले जो राजा था उसने महिलाओं की स्थिति को लेकर या कुछ सुधार किए हैं, अब यहाँ की ज़मीन को लेकर है वो कम्युनिस्ट पार्टी ने कुछ सुधार करने की कोशिश है वो की है, जिसका विरोध वहाँ की आम जनता ने किया और वहाँ की जो जनता थी उसने विरोध करना है वो स्टार्ट कर दिया और विरोध और संघर्ष बढ़ने लगे और वहाँ की जो सत्ता है उसके खिलाफ संघर्ष और विरोध है वो बढ़ने लगा। तो यहाँ तक क्लियर है सभी को, एक बार जल्दी से कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। आगे क्या बताया गया है बेटा, आगे बताया गया है इसी के अंतर्गत S M A P D P A ने सोवियत संघ की मदद ली। इसने क्या किया, सोवियत संघ की मदद है वो ली। सोवियत संघ मतलब यूएसएसआर, जो यूएसएसआर है उसकी मदद है वो लेनी इन्होंने स्टार्ट की। और ये मैंने आपको बता दिया कि इसकी डेफिनेशन है वो क्या होती है। सोवियत संघ ने 1978 से, सॉरी, सोवियत संघ ने 1979 से 89 तक अफगानिस्तान में हस्तक्षेप है वो किया। हस्तक्षेप मतलब उसकी आंतरिक जो गतिविधियाँ थी उसके अंतर्गत यूएसएसआर ने क्या किया, अपना हस्तक्षेप है वो किया। अब वो कैसे हस्तक्षेप किया है वो चीज़ें हैं वो डिस्कस करते हैं बेटा। चलिए इसी चीज़ को डिस्कस है वो करते हैं। 1979 के अंदर अफगानिस्तान में हस्तक्षेप किया और सोवियत संघ की व्यवस्था और भी कमज़ोर हुई। जैसे ही अफगानिस्तान के अंदर सोवियत संघ ने हस्तक्षेप करना शुरू किया तो उससे सोवियत संघ की जो व्यवस्था थी वो और भी कमज़ोर हो गई।
24 दिसंबर में अपनी सेना अफ़गानिस्तान में भेजी गई। यो जो सोवियत संघ है उसने 24 दिसंबर 1979 को अपनी जो सेना है वो अफ़गानिस्तान में भेजी गई और इसका काफ़ी ज़्यादा जो विरोध है वो किया गया। किसने विरोध किया? जो मुस्लिम जो देश थे उन्होंने इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा विरोध है वो हुआ। तो आपसे जो क्वेश्चन है बेटा वो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ लेना और करने की कोशिश है वो करना। तो <coughs> यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आपसे ये पूछा जाएगा कि जब सोवियत संघ ने अफ़गानिस्तान में जब सेना भेजी तो उसके विरोध के, उसका विरोध किसने किया और क्यों किया? तो ये जो क्वेश्चन है वो आपसे पूछा जा सकता है। तो पहला ही जो क्वेश्चन है वो आपसे यही है कि जो मुस्लिम देशों ने इसका जमकर विरोध है वो किया, क्योंकि अफ़गानिस्तान खुद एक मुस्लिम कंट्री है और मुस्लिम जब देश है वो किसी पे क्या करता है, वो जब क्या करे किसी देश पर उसका, उसी के देशों पर क्या हो रहा, अटैक हो रहा हो, तो आराम से वो कैसे उस चीज़ को सहन कर ले। तो इसलिए उसने मुस्लिम देशों ने इस चीज़ का विरोध है वो किया है। अफ़गानिस्तान के लोगों ने इसका विरोध किया, अफ़गानिस्तान के जो लोग थे उन्होंने भी इसका जो विरोध है वो किया है। दूसरा, तीसरा पॉइंट क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी इसका विरोध किया, क्योंकि जो संयुक्त राष्ट्र संघ था, इंटर जो यूएनओ था, ठीक है ना, यहाँ पे याद रखना जो यूएनओ था उसने भी इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया, क्योंकि देखिए यूएनओ का मुख्य उद्देश्य क्या है, वॉर को कंट्रोल करना और जो इंटरनल जो मैटर, जो मैटर्स होते हैं उसमें दूसरे देश का हस्तक्षेप को रोकना और शांति बनाए रखना, ये इसके मुख्य उद्देश्य हैं बेटा। तो अमेरिका ने भी इसका जो विरोध है वो किया। इतने विरोध के बावजूद सोवियत संघ नहीं माना, मतलब काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ तो भी जो सोवियत संघ है वो नहीं माना। सोवियत संघ ने अफ़गानिस्तान के विभिन्न शहरों पर कब्जा है वो कर लिया। इसने जब वो जो सेना है वो भेजी और उससे क्या हुआ कि विभिन्न अलग-अलग शहरों पे, अफ़गानिस्तान के जो शहर थे बेटा उन पे अपना जो अधिकार है वो कर लिया और अपने अंडर है वो ले लिए, ताकि यहाँ पे किसी प्रकार से कोई असामाजिक घटना या अशांति जो घटना है वो नहीं घटे। अब आगे बात करते हैं सोवियत संघ और जनता, यह हेडिंग है बेटा। और सोवियत संघ और वर्सेस जनता, अब ये क्या थे, अब इस टॉपिक को भी पढ़ेंगे आराम से बेटा। देखिए, सभी विद्रोही इकट्ठे हो गए, जो विद्रोह कर रहे थे, मतलब जो सभी जो विद्रोही थे वो इकट्ठे हो गए और इन्होंने इसी धर्म से, इसी धार्मिक, इसे धार्मिक युद्ध कहा है। इसे क्या कहा है, एक धार्मिक युद्ध है वो कहा है, क्योंकि जो मुस्लिम देश थे उन्होंने इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा जो विरोध है वो किया है। इस जिहाद का नाम दिया, इस युद्ध को किसका नाम दिया, जिहाद का नाम दिया। और सोवियत संघ के खिलाफ लड़ने वाले मुजाहिदीन कहलाए। जो भी सोवियत संघ के जो खिलाफ जो मुस्लिम जो लड़े उसे मुजाहिदीन कहा कहलाए या उनको कहा गया। सोवियत संघ के खिलाफ पाकिस्तान, अमेरिका, सऊदी अरब और अन्य मुस्लिम देश हैं, चीन है, ये सामने आए। इन्होंने भी सोवियत संघ का काफ़ी ज़्यादा जो विरोध है वो किया बेटा। अब गोरिल्ला युद्ध, अब पढ़ेंगे गोरिल्ला युद्ध के बारे में कि गोरिल्ला युद्ध है वो क्या है। हेडिंग डालेंगे गोरिल्ला युद्ध। गोरिल्ला युद्ध एक ऐसी युद्ध नीति है। देखिए गोरिल्ला युद्ध एक युद्ध नहीं है, वो सिर्फ एक नीति बनाई जाती है, इसीलिए उसका जो नाम है वो गोरिल्ला युद्ध है वो दे दिया, जिसमें छिपकर वार किया जाता है, जिसमें क्या हो, छिपकर वार है वो किया जाता है। उन्नीस सौ पिचासी में सोवियत संघ ने, सोवियत संघ में कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव मिखाइल गोर्बाचेव बने। क्या है, सोवियत संघ में जो कम्युनिस्ट जो पार्टी थे उसके महासचिव है वो मिखाइल गोर्बाचेव है वो बने बेटा। इन्होंने सोवियत संघ में सुधार की नीति लागू की और इन्होंने क्या किया था, सोवियत संघ में सुधार के लिए कुछ जो कार्य हैं वो किए गए थे, जो मैंने कल ही बताया था बेटा पिछली क्लास के अंतर्गत, कि लोगों ने इसका विरोध है वो किया या इसकी जो नीति है उसका जो विरोध है वो किया गया। और इन्होंने यहाँ आर्थिक राजनीतिक आर्थिक राजनीतिक सुधार की नीति है वो चलाई थी, पर लोगों ने उसका काफ़ी जमकर जो विरोध है वो किया था। इन्होंने फैसला किया कि सोवियत संघ की सेना को बुलाया जाए। इन्होंने फैसला कर लिया कि जो सोवियत संघ की जो सेना है जो कहाँ गई हुई है, अफगानिस्तान गई हुई है, उसको वापस है वो बुला लिया जाए। और सोवियत संघ दूसरे देशों में अपनी सेना बेवजह नहीं भेजेगा। और ये भी कहा गया कि जो सेना है वो बेवजह है वो नहीं भेजा जाएगा। देखिए क्या हुआ, कुछ घटनाएँ हैं, कुछ जो डेट है वो आपको याद रखनी है। उन्नीस सौ नवासी में तक सेना वापस बुला ली गई। उन्नीस सौ नवासी तक जो सेना है वो वापस बुला ली गई। भेजी कब गई थी, 1979 के अंतर्गत है वो भेजी, और लगभग 10 सालों तक अफगानिस्तान के अंदर जो सेना है वो रही सोवियत संघ की। उन्नीस सौ नवासी में ही 1989 के अंदर ही बर्लिन की जो दीवार है वो गिरा गिर गई थी। कई देश सोवियत संघ से अलग हो चुके थे और उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ पूरी तरीके से बिखर चुका था। अब कहोगे कि सर आप तो पढ़ा रहे थे गोरिल्ला वॉर के बारे में, और इसके अंतर्गत गोरिल्ला वॉर के बारे में सिर्फ एक ही घटना घटी है। गोरिल्ला युद्ध क्या है ये मैं आपको बता दूं। गोरिल्ला युद्ध उसी को ही नाम दिया गया है जब, जब सोवियत संघ की जो सेना है वो अफगानिस्तान के अंतर्गत है वो आई थी बेटा, ठीक है ना। अफगानिस्तान के अंतर्गत जब जो सेना जो आई थी उसी को क्या कहा गया है, उसी को कहा गया है बेटा हमारा सोवियत संघ और अफगानिस्तान के बीच में कौन सा युद्ध लड़ा गया, वो लड़ा गया गोरिल्ला वॉर। इसी को क्या कहा गया है? गोरिल्ला वॉर कहा गया है। गोरिल्ला वॉर इसलिए दिया गया है क्योंकि ये एक नीति थी, एक नीति थी गोरिल्ला, जो छिपकर वार है वो करते थे, इसलिए गोरिल्ला वॉर है वो कहा गया है बेटा। चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं सोवियत संघ के विघटन के परिणाम बताइए। ये क्वेश्चन भी है वो आपसे पूछा जा सकता है कि सोवियत संघ के विघटन के जो परिणाम है वो बताइए, या क्या परिणाम है वो निकले, या एक ध्रुवीय विश्व बनने के क्या कारण थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अफगान गृह युद्ध है वो चल रहा था, अफगान के अंदर अब गृह युद्ध है वो चलना स्टार्ट हो गया। अफगान मतलब अफगानिस्तान। जैसे ही क्या हुआ, सोवियत संघ की जो सेना है वो अफगानिस्तान से गई, तो इसके अंतर्गत जो गृह युद्ध है वो स्टार्ट हो गया। गृह युद्ध है वो स्टार्ट हो गया और उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ का विघटन भी है, ये भी हो गया था। इसके बाद अफगानिस्तान में नजीबुल्लाह की जो सरकार है वो बनी। क्या हुआ? नजीबुल्लाह की जो सरकार है वो बनी अब अफगानिस्तान के अंतर्गत, जब सोवियत संघ का विघटन है वो हुआ। उत्तर के क्षेत्र में अहमद शाह मसूद का शासन था, तालिबान के हाथ में दक्षिण का इलाका था। मतलब कहने का मतलब है कि जो पूरा पूरा अफगानिस्तान क्षेत्र है, सपोज कर लीजिए ये, ये क्या है, ये अफगानिस्तान का क्षेत्र है, ठीक है ना। नजीबुल्लाह की जो सरकार है वो तो बन गई पूरी अफगानिस्तान के अंतर्गत, पर जो उत्तर का जो रीजन था, ये वाला जो क्षेत्र था नॉर्थन रीजन, ये अहमद शाह को मिला, और जो तालिबान वाला जो क्षेत्र था, तालिबान के हाथ दक्षिण का क्षेत्र लगा। ये तो नॉर्थ रीजन हो गया, और ये जो साउथर्न जो पार्ट था वो किसको हाथ लगा, ये तालिबान को हाथ लगा। पाँच साल गृह युद्ध के बाद शासन तालिबान के साथ चला गया। मतलब पाँच साल तक गृह युद्ध है वो हुआ, और जो शासन है अब पूरा जो शासन है वो किसके पास चला गया, तालिबान के पास चला गया। और तालिबान ने शासन उन्नीस सौ छियानवे से 2001 तक किया, और इसके जो शासक थे, जो प्रमुख जो नेता थे, मुल्ला अमर हैं, अमर थे, ठीक है ना, मुल्ला अमर थे, जिन्होंने पाँच साल तक शासन है वो किया। सारिया कानून लागू किया, सारिया जो कानून है वो भी लागू किया, और तालिबान को मान्यता पाकिस्तान ने दी। जो तालिबान है इसको एक नए देश की जो मान्यता है वो किसने दी बेटा, पाकिस्तान ने दी। तो ये कुछ जो चीज़ें हैं वो आपको याद है, वो रखनी है बेटा। आगे क्या बताया गया है, तालिबान को जो मतलब एक तालिबान है, एक वो एक अलग जो देश है वो बनकर सामने है वो उभरा। अलकायदा ओसामा बिन लादेन, जो लादेन था वो एक क्या था, एक al Qaeda al Qaeda Osama bin Laden, ये एक आतंकी संगठन था। ये क्या था, एक आतंकी संगठन था। और तालिबान के जो तालिबान के इस संगठन ने समर्थन किया, जो तालिबान है उसने इसका जो समर्थन है वो किया बेटा। जो आतंकी है, जो संगठन था उसने तालिबान के इस संगठन का, इस तालिबान ने इस संगठन का समर्थन किया। कहने का मतलब है कि तालिबान ने जो लादेन है, लादेन जो आतंकी संगठन है, इसका जो क्या है समर्थन किया। और इसी ग्रुप ने, इसी आतंकी संगठन ने अमेरिका जो दूतावास है उस पर हमला है वो किया उन्नीस सौ अट्ठानवे में। उन्नीस सौ अट्ठानवे में हमला है वो किया और जिस हमले को जाना जाता है नौ ग्यारह हमले के नाम से, नौ ग्यारह हमले के नाम से है वो जाना जाता है इसी युद्ध को या इसी अटैक को। तो आज की क्लास में हमने अफगानिस्तान के बारे में डिस्कस है वो किया है। अब हम आगे जो डिस्कस करेंगे वो ईरान और इराक के बारे में है, वो डिस्कस करेंगे बेटा। तो ये कुछ नोट्स थे जो आप प्रिपेयर हैं वो कर सकते हैं अपनी नोटबुक के अंतर्गत, और फिर भी आपको यदि कुछ डाउट लगती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं बेटा नेक्स्ट टॉपिक पे। और तो ये पार्ट नंबर टू था हमारा कंप्लीट हुआ। Thank you and thank you very much.